दोस्तों, आप सभी को श्री Krishna Janmashtami की हार्दिक शुभकामनाएं। आज हम श्री Krishna Janmashtami के पावन अवसर पर श्री Krishna जी के जन्म से जुड़ी कुछ सीख लेते हैं और जानते हैं हमारे जन्म में और श्री Krishna के जन्म में क्या समान है। आपने सही सुना, आप में और श्री Krishna के जन्म में क्या समान है। दोस्तों, इस वीडियो की बातें थोड़ी गहरी हैं, इसलिए ध्यान से सुनिए और समझने की कोशिश कीजिए। इस वीडियो की स्क्रिप्ट मेरी दोस्त नेहा शर्मा ने भेजी है, जिसके लिए मैं उनका धन्यवाद करता हूँ। श्री Krishna का जन्म जिस रात्रि को हुआ वो एकदम काली अंधेरी रात थी। उस रात्रि में हाथ को हाथ नहीं दिखता था। देखा जाए तो जन्म अंधेरे में ही होता है। फूल खिलता तो प्रकाश में है, पर फूल का जन्म अंधेरे में ही होता है। हमारे अंदर भी जितनी चीजों का जन्म हुआ है वो अंधेरे की ही then है, चाहे वो काम, क्रोध, मोह हो या हमारे अंदर की कोई और बुराई। हर एक बुराई का जन्म अंधेरे की वजह से ही हुआ। हो सकता है आप अभी किसी बहुत बड़े अंधेरे में हो जिससे आपको बाहर आना ही होगा, और हम तभी बाहर आ पाएंगे जब अंधकार में प्रकाश होगा। श्री Krishna खुद प्रकाश हैं, इतना प्रकाश कि सारा संसार उनके प्रकाश से ही चमकता है। लेकिन फिर भी श्री Krishna का जन्म अंधेरे में हुआ, रात्रि के समय हुआ, अंधेरी रात में हुआ, पर प्रकाश अंधेरे में नहीं रहा। प्रकाश जहां जहां गया अंधेरा दूर हो गया। उसी प्रकार हम हैं, अभी अंधेरे में हैं, जिस दिन खुद को जान जाएंगे प्रकाश हो जाएगा। दूसरी बात है, श्री Krishna का जन्म बंधन में हुआ, कारागार में हुआ। हम सभी का जन्म भी तो कारागार में होता है। जब हमारे शरीर में आत्मा आती है तो आत्मा शरीर में बंध जाती है। सभी का जन्म हमेशा बंधन में ही होगा। मरते क्षण हम बंधन से छूट जाएं तो जीवन सफल होगा, और मरने के बाद भी अगर नहीं छूट सके तो जीवन फिर बंधन में बंध जाएगा। मैं यहाँ मोक्ष की बात कर रहा हूँ, वही तो असली आजादी है, और मोक्ष की प्राप्ति होगी हमारे कर्मों से। श्री Krishna के जन्म के साथ तीसरी बात जुड़ी है, वो है मारे जाने की चेतावनी। श्री Krishna को जन्म से पहले ही मारे जाने की चेतावनी थी। हम सभी को यही चेतावनी है। मौत के साथ एक शर्त जरूर जुड़ी है, वो है जन्म। जन्म होगा तभी मौत संभव है, और जन्म के बाद एक पल जिया हुआ बालक भी मरने के लिए उतना ही योग्य है जितना एक बूढ़ा आदमी। और मरने के लिए और कोई पढ़ाई करने की आवश्यकता नहीं है, केवल जन्म चाहिए। जन्म है तो मृत्यु भी है, और हमें इस चेतावनी को भूलना नहीं है। लेकिन श्री Krishna के जन्म के साथ चौथी बात भी जुड़ी है, वो है बहुत से लोग श्री Krishna को मारने आते हैं, पर मारने वाले ही मर जाते हैं। मौत ही श्री Krishna के आगे घुटने टेक देती है, और श्री Krishna कभी मरे ही नहीं। आज भी तो जीवित है श्री Krishna. आपने सुना होगा श्री Krishna की मृत्यु हुई, पर अपने अंदर झांक कर देखिए, आज भी जीवित हैं श्री Krishna. बल्कि श्री Krishna तो संसार के कण कण में समाये हैं, तभी तो उन्हें हम भगवान मानते हैं। अब ये हमारे ऊपर है, हम जीवन में आई समस्याओं से लड़कर जाते हैं या मौत आने से पहले ही हार मान लेते हैं। इस वीडियो की गहरी बातें ना समझ आई हों तो दोबारा देखिए। Jai Shri Krishna.